हेलो दोस्तों, आज है 28 अगस्त 2023 और 28 अगस्त 2023 से जितने भी हरियाणा करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद haryana gk और हरियाणा करंट अफेयर के साथ में। और आप इस करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस शिक्षक को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? तो इस पुरस्कार के लिए चुना गया है ऑप्शन डी सतपाल सिंह को। अब जान लेते इसके बारे में। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 की घोषणा कर दी है। इसके लिए रेवाड़ी जिले के सत्यपाल सिंह को चुना गया है और 5 सितंबर को दोस्तों शिक्षक दिवस पर यह पुरस्कार दिया जाएगा। अब जिक्र हुआ था राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार का, तो 2022 में मिला था दोस्तों यह सोनीपत की शिक्षिका अंजू दहिया को। 2021 में मिला था भिवानी की ममता पालीवाल को, ये भी आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट है, हरियाणा की बेटी टियाना फोगाट ने वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप में 50 व 25 मीटर की फ्री पिस्टल व्यक्तिगत स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो इस प्रतियोगिता में टियाना फोगाट ने ऑप्शन सी कांस्य पदक जीता है। चरखी दादरी जिले की बेटी टियाना फोगाट ने अजरबैजान की राजधानी बाकू सिटी में हुई वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप में 50 मीटर फ्री पिस्टल की प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल, जबकि 50 व 25 मीटर की व्यक्तिगत स्पर्धा में दो कांस्य पदक जीते हैं। और दोस्तों इसी टियाना फोगाट ने हाल ही में साउथ कोरिया में आयोजित जूनियर वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में अलग अलग मुकाबलों में स्वर्ण पदक, रजत पदक व कांस्य पदक भी जीता था। नेक्स्ट है, हाल ही में हरियाणा के किस जिले के मुकेंद्र जांगू ने लद्दाख की सलतारो चोटी पर तिरंगा फहराया है? तो ये मुकेंद्र दोस्तों किस जिले से बिलोंग करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चरखी दादरी जिले से बिलोंग करते हैं। अब जान लेते हैं, दादरी के गांव बिलावल के निवासी मुकेंद्र जांगू ने काराकोरम पर्वतमाला श्रेणी में स्थित सात हजार सात सौ बयालीस मीटर ऊंची लद्दाख की सोलतारो चोटी पर तिरंगा फहराया है। अब जिक्र हुआ था चोटी का या पर्वतों का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ और पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में रोहतास खलेरी ने यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस को फतेह किया है। और हाल ही में करनाल के सुनील रोहिला, झज्जर के कुलदीप देसवाल और हिसार की मीनू ने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था।
नेक्स्ट है, हरियाणा के किस व्यक्ति को जीवन गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह पुरस्कार मिला है ऑप्शन ए पवन वशिष्ठ को। अब पढ़ लेते हैं। कुरुक्षेत्र के वैद्य पवन वशिष्ठ को उनकी 45 साल की आयुर्वेद चिकित्सा के लिए जीवन गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब जिक्र हुआ था पुरस्कार या अवार्ड का, तो हरियाणा की दो हस्तियों को पद्मश्री सम्मान 2023 मिला था। डॉक्टर सुकामा आचार्य को महिला शक्तिकरण और शिक्षा के क्षेत्र में, और ये झज्जर जिले से बिलोंग करती है। दूसरे थे डॉक्टर बख्शीराम, गन्ना प्रजनन विज्ञान व अभियांत्रिक क्षेत्र में मिला था, करनाल से बिलोंग करते हैं ये। और इनके द्वारा दोस्तों गन्ने की C O zero two three eight प्रजाति विकसित की गई थी, ये नोट कर लेना है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में सबसे पहले शराब तस्करी को रोकने के लिए बारकोड का प्रयोग किस जिले में किया जाएगा? तो सबसे पहले दोस्तों बारकोड का प्रयोग ऑप्शन डी अंबाला, सोनीपत और झज्जर तीनों जिलों में किया जाएगा। अब जान लेते हैं, हरियाणा में शराब तस्करी को रोकने के लिए आबकारी विभाग ने हर बोतल और पेटी पर बारकोड लगाने का निर्णय लिया है। बारकोड को स्कैन करते ही पता चल जाएगा कि यह शराब कहां पर बनी है और किस ठेकेदार को भेजी जानी है। इसके लिए दोस्तों यह पायलट प्रोजेक्ट तीन जिलों अंबाला, सोनीपत और झज्जर में शुरू किया जाएगा। अब जिक्र हुआ था शराब का, तो इससे मिलता एक पॉइंट नोट कर सकते हैं। हरियाणा में शराब बिक्री के लाइसेंस व शराब पीने की उम्र को कानूनी तौर पर दोस्तों 25 से घटाकर 21 वर्ष कर दिया है। 31 दिसंबर 2021 को विधानसभा में यह पारित किया गया था और फिर 11 फरवरी 2022 को इसे प्रदेश में लागू किया गया है। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। हरियाणा के किस शिक्षक को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2023 के लिए चुना है? सत्यपाल सिंह को। नेक्स्ट है, हरियाणा की टियाना फोगाट ने वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप के 25 व 50 मीटर व्यक्तिगत स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? तो कांस्य पदक जीता है। यह प्रतियोगिता अजरबैजान की राजधानी बाकू सिटी में कराई गई थी। नेक्स्ट है, हाल ही में हरियाणा के किस जिले के मुकेंद्र जांगू ने लद्दाख की सोलतारो चोटी पर तिरंगा फहराया है? तो ये दोस्तों मुकेंद्र चरखी दादरी जिले से बिलोंग करते हैं और यह चोटी दोस्तों काराकोरम श्रेणी में पड़ती है। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में बनते हैं।
नेक्स्ट है, हरियाणा के किस व्यक्ति को जीवन गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो पवन वशिष्ठ को। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में सबसे पहले शराब तस्करी को रोकने के लिए बारकोड का प्रयोग किस जिले में किया जाएगा? अम्बाला, सोनीपत और झज्जर तीन जिलों में। अब साथ ही साथ कल वाली पिछली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में हरियाणा के किस गांव के रोहतास खलेरी ने यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस को फतेह किया है? तो हिसार जिले के मल्लापुर गांव से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में बनाए गए एलोया इस्पात का प्रयोग चंद्रयान थ्री में किया गया है? तो इस्पात दोस्तों हिसार जिले की जिंदल कंपनी के द्वारा बनाया गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में नया फ्रंट टर्मिनल बनाया जाएगा? तो अम्बाला जिले में। नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा संस्थान देश में उत्तम किस्म के दुधारू पशुओं की बढ़ोतरी के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करेगा? तो national dairy research institute Karnal के द्वारा। नेक्स्ट है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में हरियाणा की मनीष सैनी की किस फिल्म को बेस्ट चिल्ड्रन फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है? तो गांधी को। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा के किस जिले में पीएम कुसुम योजना के तहत मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित किया जाएगा? तो स्थापित किया जाएगा ऑप्शन डी ए और बी हिसार व अम्बाला जिले में। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा के किस गांव ने स्वच्छता सर्वेक्षण के तहत 2000 की आबादी वाले गांव की श्रेणी में हरियाणा में प्रथम स्थान प्राप्त किया था? और हरियाणा राज्य ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 के ग्रामीण क्षेत्र और शहरी क्षेत्र में देश में कौन सा स्थान प्राप्त किया था, ये भी आपको कमेंट करना है। अगर आपको हरियाणा करंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए किसी भी साल किसी महीने की, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.